मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। जो वाग्जाल मनुष्य को दुर्गतिहीनता और परमुखापेक्षिता से बचा न सके, जो उसकी आत्मा को तेजोदीप्त न बना सके, जो उसके हृदय को पर दुख कातर और संवेदनशील न बना सके, उसे साहित्य कहने में मुझे संकोच होता है। ये अमर वाक्य है हिंदी के सुप्रसिद्ध निबंधकार, आलोचक और महान उपन्यासकार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म 19 अगस्त 1907 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के बलिया ज़िले के आरत दुबे का छपरा ओझवलिया नामक गाँव में हुआ था। इनके पिताजी का नाम श्री अनमोल द्विवेदी और माताजी का नाम श्रीमती ज्योतिषमती था। इनका परिवार ज्योतिष विद्या के लिए प्रसिद्ध था। इनके पिता पंडित अनमोल द्विवेदी संस्कृत के मूर्धन्य विद्वान थे। आचार्य हजारी प्रसाद जी का बचपन का नाम वैद्यनाथ द्विवेदी था। द्विवेदी जी की प्रारंभिक शिक्षा गाँव के स्कूल में हुई। उन्होंने सन 1920 में बसरिकापुर के मिडिल स्कूल से प्रथम श्रेणी में मिडिल की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके बाद आचार्य जी ने गाँव के निकट ही पराशर ब्रह्मचर्य आश्रम में संस्कृत का अध्ययन आरंभ कर दिया। सन 1923 में विद्या अध्ययन के लिए काशी आए। वहाँ रणवीर संस्कृत पाठशाला कमच्छा से प्रवेशिका प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। सन 1927 में हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसी वर्ष भगवती देवी जी से इनका पाणिग्रहण संस्कार संपन्न हुआ।
सन उन्नीस सौ उनतीस में इंटरमीडिएट और संस्कृत साहित्य में शास्त्री की परीक्षा उत्तीर्ण की। सन 1930 में ज्योतिष विषय में आचार्य की उपाधि प्राप्त की। शास्त्री और आचार्य दोनों ही परीक्षाओं में इन्हें प्रथम श्रेणी प्राप्त हुई। द्विवेदी जी का व्यक्तित्व बहुत ही प्रभावशाली और स्वभाव अत्यंत सरल और उदार था। 8 नवंबर 1930 से द्विवेदी जी ने शांति निकेतन में हिंदी का अध्यापन प्रारंभ किया। वहाँ गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर तथा आचार्य क्षितिमोहन सेन के प्रभाव से साहित्य का गहन अध्ययन प्रारंभ किया तथा अपना स्वतंत्र लेखन भी व्यवस्थित रूप से प्रारंभ कर दिया। 20 वर्षों तक शांति निकेतन में अध्यापन के उपरांत द्विवेदी जी ने सन 1950 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में प्रोफेसर और अध्यक्ष के रूप में आचार्य श्री ने कार्यभार ग्रहण किया। उन्नीस में राष्ट्रपति द्वारा पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किए गए। लखनऊ विश्वविद्यालय ने आपको डीलिट की उपाधि से नवाजा। जुलाई 1960 से पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ में हिंदी विभाग के प्रोफेसर और अध्यक्ष रहे। अक्टूबर उन्नीस में पुनः काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभागाध्यक्ष होकर लौटे। मार्च उन्नीस सौ अड़सठ में विश्वविद्यालय के रेक्टर पद पर आपकी नियुक्ति हुई। 25 फरवरी 1970 को इस पद से मुक्त हुए। कुछ समय के लिए हिंदी का ऐतिहासिक व्याकरण योजना के निदेशक भी बने रहे। कालांतर में उत्तर प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी के अध्यक्ष तथा 1972 से आजीवन उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ के उपाध्यक्ष पद पर रहे। 4 फरवरी सन उन्नीस को पक्षाघात के शिकार हुए और 19 मई उन्नीस को ब्रेन ट्यूमर से दिल्ली में आपका महाप्रयाण हो गया। हिंदी का यह मूर्धन्य विद्वान अपना अमूल्य साहित्य सौंप कर सदा सदा के लिए चिर निद्रा में लीन हो गया।
आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी एक और समर्थ आलोचक हैं, एक और सशक्त उपन्यासकार हैं, एक और अनुवादक हैं, एक और ललित निबंधकार हैं। अगर उनके व्यक्तित्व और कृतित्व को देखें तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी बहुमुखी प्रतिभा संपन्न विद्वान रहे हैं। आइए हम उनकी रचनाओं को देखें। उन्होंने जो आलोचनात्मक ग्रंथ लिखे हैं तो सूर साहित्य ये 1936 में प्रकाशित हुआ। हिंदी साहित्य की भूमिका सन 1940 में। प्राचीन भारत के कलात्मक विनोद यह उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ। कबीर बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, यह 1942 में प्रकाशित हुआ। नाथ संप्रदाय काफी गहन अध्ययन किया था। सिद्ध, नाथ और जैन तीनों साहित्य और तीनों दर्शन का अध्ययन आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किया था। इनके समग्र साहित्य में यत्र तत्र आपको देखने को मिल जाएंगे। तो नाथ संप्रदाय ग्रंथ जो है यह 1950 में प्रकाशित हुआ। इसके बाद हिंदी साहित्य का आदिकाल ये उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ। आधुनिक हिंदी साहित्य पर विचार यह उन्नीस सौ उनचास में प्रकाशित हुआ। आलोचनात्मक ग्रंथों में ही साहित्य का मर्म यह उन्नीस सौ उनचास में प्रकाशित हुआ। मेघदूत एक पुरानी कहानी यह उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी संस्कृत के मूर्धन्य विद्वान थे और प्रमुख रूप से उन्होंने कालिदास का विशद अध्ययन किया था। मेघदूत जो है ये महाकवि कालिदास की विश्व प्रसिद्ध कृति है। तो मेघदूत एक पुरानी कहानी ये उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ। और लालित्य तत्व ये उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुआ। साहित्य सहचर उन्नीस सौ पैंसठ में प्रकाशित हुआ। और इसी तरह से अनेक उनके आलोचनात्मक ग्रंथ आप पढ़ेंगे। अब आइए हम देखते हैं उनके निबंध संग्रह। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ललित निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। उनका निबंध संग्रह जो बहुत प्रसिद्ध हुआ है अशोक के फूल, यह उन्नीस सौ अड़तालीस में प्रकाशित हुआ। कल्पलता ये उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ और मध्यकालीन धर्म साधना ये उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ। विचार और वितर्क ये 1999 में प्रकाशित हुआ और कुटज ये उन्नीस में प्रकाशित हुआ। ये ललित निबंध संग्रह है। आलोक पर्व ये उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ, जिसमें आचार्य श्री को साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने औपन्यासिक जगत में भी कीर्तिमान स्थापित किया है। इनका सुप्रसिद्ध उपन्यास बाण भट्ट की आत्मकथा, जो 1946 में प्रकाशित हुआ। चारु चंद्रलेख यह उन्नीस में प्रकाशित हुआ और पुनर्नवा यह 1973 में प्रकाशित हुआ और अनाम दास का पोथा ये उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रकाशित हुआ। आचार्य श्री संपादन कला में भी बहुत पारंगत रहे हैं। उन्होंने अनेक ग्रंथों का संपादन किया है, जैसे संक्षिप्त पृथ्वीराज रासो ये उन्नीस में प्रकाशित हुआ। संदेश रासक ये 1960 में प्रकाशित हुआ। सिख गुरुओं का पुण्य स्मरण ये उन्नीस में प्रकाशित हुआ। इसी तरह से अनेक संपादन उन्होंने किए हैं और बहुत सारी कृतियों का अनुवाद भी किया है। एक अनुवादक के रूप में भी बहुत प्रसिद्ध रहे हैं, जैसे प्राचीन भारत की कला विलास, प्रबंध चिंतामणि, लाल कनेर, मेरा बचपन आदि अनेक ग्रंथों का प्रणयन करके आचार्य श्री ने हिंदी साहित्य के भंडार को भरने का स्तुत्य प्रयास किया है। बच्चों, द्विवेदी जी के निबंधों के विषय हैं भारतीय संस्कृति, इतिहास, ज्योतिष, साहित्य, विविध धर्मों और संप्रदायों का विवेचन आदि। वर्गीकरण की दृष्टि से आचार्य द्विवेदी के निबंधों को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है जो विचारात्मक और दूसरा आलोचनात्मक। विचारात्मक निबंधों की भी दो श्रेणियां हैं। प्रथम श्रेणी के निबंधों में दार्शनिक तत्वों की प्रधानता है और द्वितीय श्रेणी के निबंध सामाजिक जीवन से संबंधित होते हैं।
आलोचनात्मक निबंध की भी दो श्रेणियाँ हैं। प्रथम श्रेणी में ऐसे निबंध आते हैं जिनमें साहित्य के विभिन्न अंगों का शास्त्रीय दृष्टि से विवेचन हुआ है और द्वितीय श्रेणी में वे निबंध आते हैं जिनमें साहित्यकारों की कृतियों पर आलोचनात्मक दृष्टि से विचार हुआ है। द्विवेदी जी के इन निबंधों में विचारों की गहनता, निरीक्षण की नवीनता और विश्लेषण की सूक्ष्मता रहती है। जब हम इनकी भाषा को देखते हैं तो द्विवेदी जी की भाषा परिमार्जित खड़ी बोली है। उन्होंने भाव और विषय के अनुसार भाषा का चयनित प्रयोग किया है। इनका चयन बहुत विलक्षण बन पड़ा है। आपकी भाषा के दो रूप दिखाई देते हैं, एक तो प्रांजल व्यवहारिक भाषा और दूसरा है संस्कृत निष्ठ शास्त्रीय भाषा। प्रथम रूप द्विवेदी जी के सामान्य निबंधों में मिलता है और इस प्रकार की भाषा में उर्दू और अंग्रेजी के शब्दों का समावेश हुआ है। द्वितीय शैली उपन्यासों और सैद्धांतिक आलोचना के क्रम में परिलक्षित होती है। द्विवेदी जी की विषय प्रतिपादन की शैली अध्यापकीय है। वे पूरे जीवन अध्यापक बने रहे। शास्त्रीय भाषा रचने के दौरान प्रवाह खंडित नहीं होता। उनकी भाषा भी आचार्यत्व की गरिमा से मंडित है। जहां तक शैली का प्रश्न है, आचार्य श्री की शैली के चार रूप मिलते हैं। पहला है गवेषणात्मक शैली। गवेषणात्मक शैली में चिंतन प्रधान और आलोचनात्मक निबंध लिखे गए हैं। गवेषणापूर्ण, बुद्धिमत्तापूर्ण, बहुत गंभीर और चिंतन प्रधान। यह शैली द्विवेदी जी की प्रतिनिधि शैली है। इस शैली की भाषा संस्कृत प्रधान और अधिक प्रांजल है। दूसरा है वर्णनात्मक शैली। द्विवेदी जी की वर्णनात्मक शैली अत्यंत स्वाभाविक एवं रोचक है। इस शैली में हिंदी के शब्दों की प्रधानता है। साथ ही संस्कृत के तत्सम और उर्दू के प्रचलित शब्दों का भी प्रयोग हुआ है। वाक्य अपेक्षाकृत बड़े हैं, काफी बड़े वाक्य हो गए हैं। और तीसरी है व्यंग्यात्मक शैली। द्विवेदी जी के निबंधों में व्यंग्यात्मक शैली का बहुत ही सफल और सुंदर प्रयोग हुआ है। इस शैली में भाषा चलती हुई और उर्दू, फारसी आदि के शब्दों का प्रयोग मिलता है। और व्यास शैली, इस प्रकार आचार्य श्री की भाषा शैली पर चिंतन करने के बाद आइए हम निबंधों की विषय वस्तु देखें। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का साहित्य कर्म भारतवर्ष के सांस्कृतिक इतिहास की रचनात्मक परिणति है। हिंदी, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश बंगला आदि भाषाओं का प्रयोग इनके साहित्य में हुआ है। आचार्य जी के साहित्य के साथ जो है इतिहास है, संस्कृति है, धर्म और दर्शन है, साथ ही आधुनिक ज्ञान विज्ञान की व्यापकता और गहनता में पैठ कर, डूब कर उनका अगाध पांडित्य नवीन मानवतावादी सर्जना और आलोचना की क्षमता लेकर प्रकट हुआ है। वे ज्ञान को बोध और पांडित्य की सहृदयता में ढालकर एक ऐसा रचना संसार हमारे सामने उपस्थित करते हैं जो विचार की तेजस्विता, कथन में लालित्य और बंध की शास्त्रीयता का संगम है। इनकी रचनाओं में विचार की तेजस्वता, माने विचार, चिंतन और कथन में, वाणी में लालित्यपूर्ण भाषा का प्रयोग और बंध की शास्त्रीयता, जो काव्य शास्त्र का नियम है, काव्य शास्त्र के बंधन है, जो शास्त्रीय बंधन है, उन सबका प्रयोग हुआ है। इसीलिए इसे तेजस्विता और लालित्य और बंध की शास्त्रीयता का संगम कहा गया है। इस प्रकार उनमें एक साथ संत कबीर, विश्व कवि रविन्द्रनाथ टैगोर व धर्मध्वज लोकनायक तुलसी एकाकार हो उठते हैं। उनके सृजन की मूल चेतना जो है वो विराट मानवतावाद है। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का शिरीष के फूल ललित निबंध है, जो उनके कल्पलता संग्रह से लिया गया है। बच्चों, निबंध विधा को आपने खूब पढ़ा है, अनेक निबंधकारों को पढ़ा है, लेकिन यह ललित शब्द आपके लिए नया हो सकता है। इसलिए ललित निबंध के संबंध में थोड़ा सा समझ लेना आवश्यक है। वास्तव में ललित निबंध को आत्मपरक विषय प्रधान और व्यक्तिनिष्ठ निबंध भी कहा जाता है। हिंदी साहित्य को यह आधुनिक युग की देन है, आज की देन है। ललित से तात्पर्य विदग्धता और रस प्रवणता है। ललित शब्द का प्रयोग सुंदर, मनोहर, लावण्यमय और सुहावना आदि के लिए किया जाता है। इस प्रकार सुंदर तथा मनोहारी निबंध को हम ललित निबंध कह सकते हैं।
ललित निबंध को परिभाषित करते हुए श्री सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी का कहना है कि कोई विशेष मनोदशा जब अपने को प्रकट करने के लिए एक लीला भाव अपनाए, जब निबंध में प्रस्तुत की गई वस्तु का चयन और नियोजन राग रंजित दृष्टि से किया जाए, तभी रचना के लालित्य को महत्व का स्थान दिया जाएगा और तभी निबंध ललित निबंध कहा जाएगा। ये अज्ञेय जी का विचार है। एक और सुप्रसिद्ध ललित निबंधकार कुबेर नाथ राय का मानना है कि विषय के आसपास शिव के नंदी की भांति मुक्त चरण और विचरण ललित निबंध है। विख्यात निबंधकार नर्मदा प्रसाद उपाध्याय ललित निबंध की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि ललित वह है जो मनुष्यता को ललित करने के लिए प्रयुक्त हो। वह कोमल कांत पदावली की तरह न हो, वह पौरुषेय हो, ज्वलित और अपने समय के सवालों से जूझने वाला भी हो। वास्तव में ललित निबंध मन की सुंदर उड़ान के साथ साथ वास्तव में ललित निबंध मन की सुंदर उड़ान के साथ ही समय की वास्तविक चेतना से भी जुड़ा होता है। ललित निबंध अपने लालित्य से पाठकों को सम्मोहित करता है। लालित्य उसकी आत्मा होती है। इसमें लेखक का समूचा व्यक्तित्व समाया होता है। रागात्मकता और सौंदर्य निष्ठा का ललित निबंध में होना परमावश्यक है। प्रभावोत्पादकता, विचार, परंपरा और हृदय का माधुर्य इसमें विद्यमान होता है। कल्पना के साथ अनुभूति की तीव्रता और गहनता के कारण पाठक इन निबंधों में सराबोर हो जाते हैं, डूब जाते हैं। भाषा का लावण्य और शैली की रोचकता ललित निबंधों के मुख्य लक्षण हैं। ललित निबंधों की भाषा गीत के समान लयबद्ध, कभी छंदों में, कभी निजी बातचीत के समान होती है। कभी ऐसा लगता है कि हम गीत पढ़ रहे हैं और कभी ऐसा लगता है कि हम छंद पढ़ रहे हैं। माने लय, छंद, ताल इस तरह की होती है और कभी-कभी ऐसा लगता है कि हम निजी बातचीत कर रहे हैं। इसीलिए आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने ललित निबंध के संबंध में कहा है कि जो निबंध एक साथ काव्य और शास्त्र दोनों हो, जो निबंध एक साथ काव्य और शास्त्र दोनों हो, वो ललित निबंध है। इसमें लेखक की सृजन धर्मिता, अभिरुचि, उदात्तता और वैचारिकता, मानवीयता, सहजता और सूत्रबद्धता का सम्मोहक मिश्रण होता है। अच्छा बच्चों, अनेक ललित निबंधकार हैं हिंदी साहित्य में जिन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया है। उसमें से प्रमुख हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अतिरिक्त बाबू गुलाब राय, जिनका ग्रंथ है मेरी असफलताएं, ये ललित निबंध है। डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर, इनका ललित निबंध संग्रह बहुत प्रसिद्ध हुआ था, रेती के फूल। प्रभाकर माचवे, प्रभाकर माचवे जी का खरगोश की सींग और डॉक्टर विद्या निवास मिश्र का छितवन की छां, तुम चंदन हम पानी, कई निबंध संकलन है उनके। कुबेर नाथ राय, कुबेर नाथ राय का सर्व प्रतिष्ठित और सुप्रसिद्ध जो ललित निबंध संकलन है प्रिया नीलकंठी। विवेकी राय का अमंगल हारी, राम वृक्ष बेनीपुरी का सतरंगा इंद्रधनुष और नर्मदा प्रसाद जी उपाध्याय का गुलमोहर गर्मियों के। डॉक्टर श्रीराम परिहार रसवंती बोलो तो आज ललित निबंध उच्च कोटि के हैं। आज भी अनेक निबंधकार ललित निबंध लिख रहे हैं। बच्चों, जब हम आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध साहित्य के चिंतन को देखते हैं, उनकी उद्भावनाओं को देखते हैं, तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध साहित्य बड़े महत्व के हैं। कहाँ? साहित्य, दर्शन तथा समाज व्यवस्था संबंधी उनकी कई मौलिक उद्भावनाएं हैं जो मूलतः निबंधों में ही मिलती हैं। पर यह विचार सामग्री पांडित्य की बोझ से आक्रांत होने की जगह उनके बोध से अभिषिक्त है, सहज है, सरल है। अपने लेखन द्वारा निबंध विधा को सर्जनात्मक साहित्य की कोट में ला देने वाले द्विवेदी जी के निबंध व्यक्तित्व व्यंजना और आत्मपरक शैली से युक्त हैं।